Hello students, welcome to my YouTube channel Chemistry BUZZz. Myself Ashish BHASKAR, Senior Chemistry Faculty of Chati Group of Institution. बच्चों हम लोग नेक्स्ट जो लेक्चर था हमारा ionisation energy को लेके ना, उसको मैं कंटिन्यू करने वाला हूँ। ओके, तो ionisation energy के अंदर बच्चों हम लोग एप्लीकेशन पार्ट को पढ़ रहे थे, जहाँ पे मैंने डिस्कस किया था कि बच्चों कोई भी एलिमेंट जब बच्चों इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज़ करता है, राइट, जब वो इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज़ करता है तो उस केस में बच्चों आपका ऑक्सीडेशन प्रोसेस होता है। क्यों बच्चों, देखो यहाँ पे आपका जीरो चार्ज है, यहाँ पे कितना है, प्लस वन चार्ज है, तो कहीं ना कहीं बच्चों यहाँ पे क्या ऑक्सीडेशन हो रहा है ना। तो जब बेटा जहाँ पे ऑक्सीडेशन होता है, मैंने बताया था कि जो एलिमेंट आसानी से इलेक्ट्रॉन्स को दे देते हैं तो बच्चों उनको मैंने बोला था कि वहाँ बेटो आपका जो ए होगा बच्चों वो बोला जाएगा अच्छा खासा आपका रिड्यूसिंग एजेंट बोला जाएगा। अच्छा, जब कोई एलिमेंट बच्चों इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है, जब इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है, है ना, तो उस केस में आपको पता है कि बच्चों आपका यहाँ पे जीरो चार्ज होगा, यहाँ पे कितना होगा, माइनस वन होगा। तो बेटा ये डिक्रीज हो रहा है, ऑक्सीडेशन में डिक्रीज होने का मतलब बच्चों यहाँ पे आपका रिडक्शन हुआ है बी का। तो इस केस में तो इसका मतलब यह है कि बेटो जो आपका एलिमेंट या स्पीसीज इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज करते हैं तो बेटो उसको हम बेटा बोलते हैं कि वो काम कर रहे हैं रिड्यूसिंग एजेंट के तरीके से, और जो इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करते हैं उनको बेटा हम बोलते हैं वो आपके, अ, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के तरीके से काम कर रहे हैं। ठीक है, तो उसी चीज़ को कंटिन्यू करते हुए यहाँ पे बच्चों मैं बताऊंगा, in a group when we move top to bottom आपका ionization energy decrease, so electron donating tendency आपकी इंक्रीज करेगी, so reducing character property also increase. क्योंकि टॉप टू बॉटम आएंगे तो बच्चों ionisation energy डिक्रीज होती जाती है, मतलब कम होती जाती है, तो इलेक्ट्रॉन्स बच्चों आसानी से रिलीज होते हैं। और जब आसानी से इलेक्ट्रॉन्स रिलीज होते हैं, मतलब आप ऐसे बोल सकते हो कि जहाँ से इलेक्ट्रॉन आसानी से रिलीज हो रहे हैं तो बच्चों वहाँ पे ऑक्सीडेशन आसानी से हो जाएगा। जब ऑक्सीडेशन आसानी से हो जाएगा इसका मतलब कि बच्चों वो जो एलिमेंट होगा वो आपका रिड्यूसिंग एजेंट के तरीके से काम करेगा। तो टॉप टू बॉटम आने पे रिड्यूसिंग कैरेक्टर की प्रॉपर्टी है बच्चों वो क्या करती है, इंक्रीज करती है। पहला पॉइंट। इसी के लिए देखो बच्चों तो आपका जो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन है, अगर आप इसको समझो तो यहाँ पे आपका जो आयोडीन है वो बच्चों अच्छा खासा आपका यहाँ पे रिड्यूसिंग एजेंट के तरीके से काम करेगा। ठीक है, नेक्स्ट देखो तो नेक्स्ट बच्चों पॉइंट है आपका है, uh, this one is magnesium, beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium. तो यहाँ भी बच्चों आपका वही ट्रेंड फॉलो होगा। तो आपका जो बेरिलियम, जो आपका बेरियम होगा ये आपका रिड्यूसिंग एजेंट के तरीके से वही अच्छा खासा रिड्यूसिंग एजेंट तरीके से काम करेगा। लेकिन बच्चों आपका जो फर्स्ट ए है इसके अंदर थोड़ा सा आपका चेंज मिलता है। क्या चेंज मिलता है वो देखो, फर्स्ट ए के अंदर जो चेंज मिलता है वहाँ बच्चों आपका सीजियम का सबसे हाईएस्ट नहीं होगा रिड्यूसिंग एजेंट प्रॉपर्टी, लिथियम की बच्चों रिड्यूसिंग एजेंट प्रॉपर्टी सबसे हाईएस्ट होती है। वो क्यों होती है उसके पीछे देखो हम लोग बात करेंगे। तो क्या है बच्चों है, इस पे क्वेश्चंस भी डिस्कस हुए हैं।
तो lithium has highest ionization enthalpy या energy in alkali metals but it act as best reducing agent, explain why. तो एक क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिया है और उस क्वेश्चन को देखो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो इस क्वेश्चन के अंदर बच्चों देखो कि जब भी हम किसी भी एलिमेंट को रिड्यूसिंग कैरेक्टर प्रॉपर्टी को डिफाइन करते हैं किसी भी एलिमेंट को लेके, तो वहाँ बच्चों आपके बेसिकली एक्वस मीडियम होना बहुत ज़रूरी है। तो एक्वस मीडियम की प्रेजेंस में ही हम रिड्यूसिंग कैरेक्टर को डिफाइन करते हैं, फर्स्ट पॉइंट। सेकेंड पॉइंट कि यहाँ बच्चों आपकी सम ऑफ थ्री एनर्जीज होंगी, कौन कौन सी होंगी? तो रिड्यूसिंग कैरेक्टर की प्रॉपर्टी को डिफाइन करने के लिए बेटा एक आता है sublimation energy, second one is ionization energy, बेटा लास्ट आता है नेगेटिव हाइड्रेशन energy. तो ये तीन energy का जो एडिशन है, है ना, उसके बेस पे हम डिफाइन करते हैं रिड्यूसिंग कैरेक्टर की प्रॉपर्टी को। अब इन तीनों में से कौन सी वैल्यू आपकी कौन सी energy किस तरीके से डिफाइन होनी चाहिए? तो जो हाइड्रेशन energy है बच्चों वो रहती है यहाँ पे आपकी नेगेटिव में, और ionisation energy बच्चों आपकी पॉजिटिव में रहेगी, मतलब आपके एंडो, आपके एंडोथर्मिक को रिप्रेजेंट करेगा, और सब्लिमेशन energy भी आपकी पॉजिटिव में ही डिफाइन की जाएगी, ठीक है, ओके। अब इसके बाद यहाँ पे आपका जो सब्लिमेशन energy है, है ना, उसको लेके स्टेटमेंट क्या आएगा, हम बेटा बात कर रहे हैं लिथियम को लेके, ठीक है, ओके। तो sublimation energy is very less than ionization energy, so sublimation energy will neglected. अब जब बच्चों आपका जो लिथियम होगा, हम लिथियम के बारे में बात करें, लिथियम बच्चों एक्वस फेज में होगा, है ना, तो वहाँ पे बच्चों आपका बेसिकली क्या होगा, तीन एनर्जीज काम करेंगी बेटा। पहली कौन सी सब्लिमेशन energy होगी, है ना, नेक्स्ट is ionisation energy होगी, नेक्स्ट बेटा आपको हाइड्रेशन energy, वो भी आपकी नेगेटिव में डिफाइन की जाएगी, ठीक है, ओके। तो अब इन केस ऑफ लिथियम बच्चों जब सब्लिमेशन energy के बारे में बात करते हैं तो वो काफ़ी लेस होती है, क्यों? क्योंकि लिथियम बच्चों आसानी से इलेक्ट्रॉन देता नहीं है, है ना। और लिथियम के बारे में बताऊं तो एक बेटा बहुत ही यहाँ पे कोवलेंट कैरेक्टर को होल्ड करने की टेंडेंसी बच्चों लिथियम के पास मैक्सिमम होती है, ठीक है, ये बात तो समझ में आपको आ रही होगी। अच्छा, अब जो लिथियम है बेटा वो अपने इलेक्ट्रॉन्स को आसानी से रिलीज नहीं करता because of higher ionization enthalpy value, और बच्चों इसका जो साइज है वो भी कहानी बताता है कि बेटा हायर ionisation enthalpy value है और साइज जो है इसका वो भी काफ़ी स्मॉल है। तो साइज स्मॉल है मतलब न्यूक्लियस के साथ आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉन्स के बेटा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काफ़ी अधिक है। जब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वैल्यू अधिक है तो इसका मतलब आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉन्स बाहर नहीं जाएगा आसानी से। तो इसका मतलब बच्चों यहाँ पे जो सब्लिमेशन energy की वैल्यू होगी वो बहुत ही कम निकल के आएगी, बहुत ही लेस रहेगी। भाई वो आपका आयोनाइज ही नहीं होगा ना, तो काहे की सब्लिमेशन energy डिफाइन होगी। तो सब्लिमेशन energy आपकी यहाँ पे कैसी होगी, very less in case of lithium. Next, किसके कंपेरिजन में बेटा, किसके कंपैरिजन में, यहाँ पे बच्चों ionisation energy के कंपैरिजन में, ठीक है। ionisation energy कंपैरिजन में आपकी सब्लिमेशन energy बच्चों कैसी होती है, काफ़ी लेस होती है। तो जो बच्चों लेस वैल्यू है उसको बेटा हम लोग क्या कर देंगे, नेग्लेक्ट कर देंगे। इसके बाद नेगेटिव वैल्यू बच्चों किसकी, हाइड्रेशन energy की है। तो negative sign of hydration energy shows the energy is released, मतलब exothermic. So high ionization energy is compensated by hydration energy, so lithium works as best reducing agent. तो this is a basic reason जिसकी वजह से आपका जो लिथियम है बच्चों वो कैसे काम करता है, बेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट के तरीके से काम करेगा। ये पॉइंट क्लियर है? ओके, तो इसके ऊपर आपके क्वेश्चंस बन बन सकते हैं और आप आसानी से इसी डाटा को आप यूज करो और आप इजीली क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। ओके ओके, नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं बच्चों। In a period when we move in period left to right, ionization energy increases, so oxidizing character will also increases, ठीक है। तो लेफ्ट राइट बच्चों जब हम मूव करते हैं तो वहाँ पे आपका ionisation energy की वैल्यू इंक्रीज करती है, और जब ionisation energy की वैल्यू आपकी इंक्रीज करती है तो इसका मतलब बच्चों वहाँ पे आपका जो ऑक्सीडाइजिंग करेक्टर की जो प्रॉपर्टी है वो भी आपकी इंक्रीज करेगी, ठीक है। ओके, तो जनरली क्या होता है कि क्वेश्चंस पता नहीं चलते, लगता है क्वेश्चन रेडॉक्स रिएक्शन से पूछा गया है, बट क्वेश्चंस आपका ionisation energy कॉन्सेप्ट से पूछा गया है, है ना। तो इसलिए इन कॉन्सेप्ट को जानना काफ़ी ज़रूरी है। तो ionisation energy इंक्रीज करेगी बेटा, है ना, तो उसके साथ बच्चों क्या होगा कि आपका जो ऑक्सीजन करेक्टर की प्रॉपर्टी है वो भी क्या करेगी, आपकी इंक्रीज करेगी। क्लियर है? ओके, नेक्स्ट बेटा, but mostly oxidizing character follow the electropositive electronegative character, ठीक है। तो इलेक्ट्रोपॉजिटिव इलेक्ट्रोनेगेटिव प्रॉपर्टी को भी आपका फॉलो करते हैं एलिमेंट्स, ठीक है। अब इसमें जब मैं बात करूंगा, है ना, पीरियड के अंदर, तो पीरियड के अंदर बच्चों आपको फॉलो करना है इलेक्ट्रोपॉजिटिव इलेक्ट्रोनेगेटिव करेक्टर को लेके, ठीक है। तो सेकंड पीरियड के बारे में बात करोगे तो यहाँ बच्चों आपका जो ट्रेंड होगा वो कुछ इस तरीके से आपका फॉलो होगा, ठीक है, ऑक्सीडाइजिंग करेक्टर की प्रॉपर्टी को लेके, ठीक है। तो इसको आप लोग यहाँ फॉलो करो, इजीली आपका आंसर निकल के आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, फर्स्ट ए के जो एलिमेंट होते हैं बच्चों वो कैसे होते हैं, आपके अल्कली मेटल्स होते हैं। सेकंड ए के एलिमेंट कैसे होते हैं बच्चों, आपके, वो भी आपके अर्थ मेटल्स होते हैं, इलेक्ट्रो पॉजिटिव होते हैं। और अगर बच्चों मैं हेलोजेंस के बारे में बात करूँ तो ये आपके इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं, ठीक है। ओके, इसके बाद देखो तो most electropositive element is caesium, है ना, and most electronegative element is fluorine. तो बेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट जो होगा लेकिन बच्चों वो कौन सा होता है, लिथियम, एंड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है आपका कौन सा, फ्लोरीन, ठीक है। तो आपको बिल्कुल फिक्स रखना है दिमाग के अंदर, सीजियम टिक मत कर देना। बेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट बच्चों कौन सा होता है, लिथियम, और बेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है आपका फ्लोरीन इन Periodic Table, ठीक है। ओके, ओके, तो एक बच्चों यहाँ पे क्वेश्चन आएगा, है ना, क्वेश्चन आपको डिस्कस हुआ है, which is the best oxidizing agent. तो बेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन सा होगा, तो पता है बच्चों मैग्नीशियम तो होगा ही नहीं, है ना, सिलिकॉन भी नहीं होगा, सल्फर भी नहीं होगा, बड़ा आपका फ्लोरीन नहीं है तो आपका क्लोरीन आएगा, राइट। तो क्लोरीन इज द आंसर. इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की हम बात करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, determination of valence shell electrons, ठीक है। तो बच्चों एक बार क्वेश्चन डिस्कस हुआ है इसमें लार्जेस्ट जंप को लेके। तो लार्जेस्ट जंप का मतलब ही समझ में नहीं आया तो क्वेश्चन क्या करोगे, तो लार्जेस्ट जंप का आपका बेसिक मीन क्या होता है कि जो आपका एलिमेंट है, उस एलिमेंट के अंदर जो आपका आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, है ना, तो उसके साथ क्या वो आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉन्स आपका रिलीज हुआ है? अगर रिलीज हुआ है तो रिलीज होने के बाद इनफाइनाइट पे जाने के बाद क्या वो स्पीसीज, क्या वो एटम, है ना बेटा, इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन को एक्वायर्ड किया है क्या? तो इसको हम बोलते हैं लार्जेस्ट जंप। तो लार्जेस्ट जंप का बेसिकली मीन क्या है? जैसे बच्चों मान लो हमारे पास एटम ए है, एक एटम बी है। अगर एटम ए ने बेटा इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज किया है और एटम बी ने भी इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज किया है, आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉन्स को, अब ए का जो कॉन्फ़िगरेशन बच्चों रिलीज करने के बाद ए का कॉन्फ़िगरेशन अगर बच्चों आता है आपका नोबल गैस है इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन, तो मतलब बच्चों यहाँ पे बोलते हैं लार्जेस्ट जंप। क्या बोलते हैं? लार्जेस्ट जंप आपके ए के अंदर हुई है, but in case of B के अंदर बच्चों आपका इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन या बेटा फुली फील्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नहीं आता है, तो इसका मतलब आप ये समझ लो वहाँ पर लार्जेस्ट जंप नहीं है। तो लार्जेस्ट जंप का मतलब ये है कि आपका इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद बच्चों आपका इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन आना चाहिए। अगर इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन आएगा तो बेटा उसको हम बोलते हैं लार्जेस्ट जंप, ठीक है। तो कौन से एलिमेंट के अंदर लार्जेस्ट जंप इजीली पॉसिबल होती है या क्वेश्चंस में आपको कंफ्यूजन दे रखा होगा उसके बेस पे भी पहचानने को आता है। तो ये लार्जेस्ट जंप का मतलब समझ में आपको आ गया होगा, क्लियर है? ओके, नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बच्चों हम लोग बात करेंगे कि determination of, determination of stability of oxidation state, ठीक है। इसके ऊपर भी क्वेश्चंस बनते हैं, थोड़े मैथमेटिकल वैल्यूज हैं, तो देखेंगे बच्चों यहाँ पे हम स्टेबिलिटी के बारे में कैसे बात करते हैं। तो यह if difference between two successive ionization energy is greater than और इक्वल टू 16 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, बच्चों कितना 16 इलेक्ट्रॉन वोल्ट is reference, 16 electron volt से अधिक अगर आपकी वैल्यू या फिर इक्वल वैल्यू आ रही है तो उसके बारे में बात करें। बेटा कौन सी वैल्यू, अगर बच्चों मैं दो सक्सेसिव ionisation energy के बारे में बात करता हूँ, है ना, तो उनके डिफरेंस को लेके बात, अगर उनका डिफरेंस अगर 16 से अधिक आ रहा है फिर या इक्वल आ रहा है, है ना, पर एटम इक्वल आ रहा है या अधिक आ रहा है, तो इसके अंदर बच्चों आपका जो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट है वो कैसा होगा, मोर स्टेबल होता है। और ऐसे क्वेश्चंस के अंदर ionisation एंथैल्पी की वैल्यू आपको सक्सेसिव वैल्यू दी जाएगी और फिर आपको पहचानने को आता है। अब मैं यहाँ पे आपको आ, कुछ ऐसा डाटा बताने वाला हूँ जो ऑलरेडी बच्चों आपका डिफाइंड है, तो देखेंगे यहाँ पे कि किस तरीके से आपका लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट आपका स्टेबल होगा, कहाँ पे हायर आपका स्टेबल होगा। तो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट तब स्टेबल होगा जब आपका डिफरेंस आपका सक्सेसिव ionisation energy का, ठीक है, सक्सेसिव ionisation एंथैल्पी का अगर आपका 16 के इक्वल आता है, 16 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के पर एटम, पर एटम के बारे में बात करें, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट मैंने लिया है, या तो बच्चों इसके इक्वल आ रहा है या फिर इसके आपके बच्चों मोर आ रहा है, है ना, इससे अधिक आ रहा है, तो उस केस में आपका लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट होगा, मतलब आपका जो लोअर ऑक्सीडेशन नंबर स्टेट होगा वो कैसा हो जाएगा आपका स्टेबल। तो now comes to the point, तो जहाँ बच्चों सोडियम के बारे में बात करेंगे तो सोडियम बच्चों सोडियम प्लस वन में चेंज होगा, मतलब वन इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा तो ionisation वन डिफाइन हो जाएगी, फिर sodium plus one sodium plus two में जाएगा बेटा, फिर से ionisation बेटा आपकी सेकंड डिफाइन हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे जो डिफरेंस आता है सक्सेसिव के अंदर बच्चों वो कितना आता है, 41 इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर एटम निकल के आता है। ये वैल्यूज मैंने ली हुई है, है ना, ये वैल्यूज़ आपकी मैंने डाटाबेस से ली हुई है, ठीक है। बाकी आपको क्वेश्चन वैल्यूज़ दी जाएंगी। तो बेटा ये वैल्यू आती है forty one electron volt per atom, मतलब सिक्सटीन से तो अधिक ही आ रही है ना। जब सिक्सटीन से अधिक आ रही है तो मतलब आपका जो लोअर ऑक्सीडेशन नंबर होगा वो कैसा होगा, आपका स्टेबल होगा। और वैसे भी अगर मैं बात करूं तो सोडियम बेटा आपके फर्स्ट ए से बिलोंग करता है, एन एस वन कन्फिग्रेशन होगा। तो बच्चों आपका एस वन मतलब ये इलेक्ट्रॉन तो बच्चों आप बाहर निकाल सकते हो, लेकिन इसके बाद जो कन्फिग्रेशन आएगा बच्चों वो कैसा होगा, वो तो स्टेबल कन्फिग्रेशन होगा ना। तो फर्दर तो आप इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल नहीं सकते हो, तो मतलब एन ए प्लस टू तो कभी आपको इसलिए मिलता नहीं है। क्या मिलता है, एन ए प्लस वन आपको इजिली से मिल जाता है, राइट। तो सोडियम सोडियम प्लस वन में ही आसानी से मूव करता है, उसके पीछे आपके दो रीजन है, ठीक है। एक तो इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन आपका रीजन हो गया है स्टेबिलिटी को लेके, और दूसरा बच्चों ionisation energy को लेके भी अगर क्वेश्चंस बनेगा तो भी आप सॉल्व कर सकते हो। तो सिक्सटीन से अधिक आया फिर इक्वल आ रहा है तो बच्चों आपका लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट कैसा होगा, more stable. So sodium plus one is more stable as compare to N A plus two. तो एन ए प्लस टू में आपका सोडियम कन्वर्ट नहीं होता है, क्लियर है। इसके बाद आते हैं केस सेकंड पे। तो केस सेकंड बच्चों क्या एक्सप्लेन करता है जरा देखेंगे। केस सेकंड के अंदर है कि if difference between two successive ionization energy is less than eleven electron volt per atom then higher oxidation state more stable. जैसे बच्चों मैग्नीशियम को लेते हैं तो बेटा M G M G plus one में गया तो बेटा आपका यहाँ पे इलेक्ट्रॉन रिलीज होगा, ionisation वन डिफाइन हो गया है। फिर एम जी प्लस वन से एम जी प्लस टू में गया है तो फिर से बच्चों इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा तो ionisation सेकंड डिफाइन हो गया है। ये दोनों बेटा आपके पॉइंट क्लियर है। अब यहाँ पे जो सक्सेसिव बेटा ionisation energy की बात करते हैं डिफरेंस की, तो वो बच्चों निकल के यहाँ पे आती है that is six point four electron volt per atom. कितनी आती है, six point four electron volt per atom. तो आप देख सकते हो six point four electron volt per atom जो आ रहा है वो बच्चों क्या बता रहा है कि बेटा ये वैल्यू आपकी eleven electron volt per atom से कैसी आ रही है, लेस आ रही है। तो जब लेस आएगी तो उस केस में आपका जो हायर ऑक्सीडेशन स्टेट होगा वो कैसा होगा, more stable. So magnesium plus two is more stable as compare to magnesium plus one. क्या बात आपको समझ में आई? ओके, तो ऐसे भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, तो उसके बेस पे आप यहाँ पे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। क्लियर है? हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे ionization energy first and second for oxygen nitrogen. ठीक है, तो यहाँ पे एक क्वेश्चन होगा बच्चों जहाँ पे हम कंपेयर करने वाले हैं ionization energy one and ionization energy second, ठीक है, ऑक्सीजन एंड नाइट्रोजन को लेकर। देखो तो यहाँ पे आ, हम किस तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे तो देखेंगे उस पॉइंट को। तो बच्चों देखो जो ऑक्सीजन है, है ना, उसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, तो वो आप बोलोगे सर एट, है ना। तो इसका कन्फिग्रेशन भी लिख लेते हैं साइड में, क्या होगा, ये हो जाएगा one S two, two S two, दो दो चार, चार बचे हैं, मतलब आपका टू पी फोर हो जाएगा, ठीक है, हो गया, ये कन्फिग्रेशन हो गया। अब टू पी फोर देखो यहाँ पे ये दिख रहा है आपको, तो मतलब यहाँ पे आप बनाओगे आपका पी ऑर्बिटल्स आप इस तरीके से बनाओगे तो वन टू थ्री, तो वन टू थ्री और आपका ये फोर, ये हो गया ऐसा कन्फिग्रेशन के अंदर इलेक्ट्रॉन्स आपके यहाँ पे ऑर्बिटल्स में फिल हो गए हैं P X P Y P Z के अंदर, ठीक। अब जब यहाँ से ऑक्सीजन से हम वन इलेक्ट्रॉन को रिलीज करेंगे तो बेटा यहाँ पे ionisation energy वन डिफाइन होगा, और कौन सा इलेक्ट्रॉन बाहर जाएगा, तो आप देखो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन बाहर जाने वाला है, है ना, वो बच्चों इलेक्ट्रॉन आपका यहाँ से होगा, एक इलेक्ट्रॉन आपका यहाँ से बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो वन इलेक्ट्रॉन जब बाहर जाएगा तो भाई ऑक्सीजन पे चार्ज क्या आएगा, प्लस वन चार्ज आ जाएगा, और आपका वन इलेक्ट्रॉन यहाँ से बाहर निकल गया। अब निकलने के बाद ऐसा कन्फ्यूजन क्या बनेगा वो भी लिखना जरूरी है। तो ये आपका हो जाएगा one S two, two S two, two P three. Two P three होते ही आपको ध्यान में आना चाहिए कि ये आपका हो गया है half filled configuration two P three होते ही। जब हाफ फिल्ड हो गया है तो मतलब आपका कैसा हो गया है, स्टेबिलिटी आ गई है। और जब इस कॉन्फ़िगरेशन में स्टेबिलिटी आ गई है तो अब देखो ध्यान से कि जब मैं यहाँ से अब O प्लस वन से जब मैं बेटा आपका सेकेंड इलेक्ट्रॉन बेटा फिर से मैं जब बाहर निकालूंगा वन इलेक्ट्रॉन, तो बेटा यहाँ पे ionisation सेकेंड डिफाइन होगा, ये बात भी क्लियर है। अब यहाँ पे आपका चार्ज कितना आ जाएगा, तो वो आएगा आपका ओ के ऊपर चार्ज कितना आ जाएगा, प्लस टू, और फिर से आपका वन इलेक्ट्रॉन यहाँ से रिलीज हो गया, ठीक है, ये बात समझ में आ रही होगी। अब हाफ फील्ड से अगर मैं इलेक्ट्रॉन निकालूंगा तो टू पी थ्री से ही निकाल सकता हूँ, तो यहाँ पे आपका कन्फिग्रेशन ऐसा बन जाएगा कि ये वन, ये आपका टू। लेकिन क्वेश्चन तो ये है कि ये बड़ा जो कन्फिग्रेशन है वो तो स्टेबल आपको डिफाइन हो रहा है, तो अब आपको बताना है कि ionization energy one and ionization energy second, मैं ऑक्सीजन को लेके बात नहीं करने वाला हूँ, मैं अभी बात करूंगा नाइट्रोजन को लेके। तो पहला तो ऑक्सीजन के बारे में मैंने अभी आपको एक्सप्लेन कर दिया, अब चलते हैं नाइट्रोजन पे। तो देखो नाइट्रोजन क्या बोलता है कि भाई नाइट्रोजन के पास जो आपके ऑक्सीजन जो आपका एटॉमिक नंबर है वो आपका कितना होता है, सेवन। सेवन का मतलब बेटा यहाँ पे लिख लो कन्फिग्रेशन, वो आपका होगा one S two, two S two और सीधा हो जाएगा आपका टू पी थ्री हो जाएगा। टू पी थ्री होते ही पता चलना चाहिए कि सर ये तो आपका हाफ फील्ड हो गया है। जब ये हाफ फील्ड हो गया है तो मतलब स्टेबिलिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है, यह हाफ फील्ड कन्फिग्रेशन आपको मिल गया बेटा नाइट्रोजन का। अब जब यहाँ से निकालोगे आप वन इलेक्ट्रॉन तो यहाँ पे ionisation energy वन डिफाइन होगी, तो नाइट्रोजन पे चार्ज कितना आ जाएगा, प्लस वन चार्ज आएगा। और प्लस वन का मतलब बच्चों यहाँ से आपका फ्रेश इलेक्ट्रॉन जब बाहर गया तो कन्फिग्रेशन में क्या चेंज होगा कि भाई यहाँ पे आपके दो ही इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, है ना, पी एक्स पी वाई के अंदर। अब जब फिर यहाँ से आप फिर से निकालोगे वन इलेक्ट्रॉन, है ना, तो फिर देखो तो सीन क्या होगा। तो जब फिर से आप निकालोगे वन इलेक्ट्रॉन तो बच्चों यहाँ पे ionisation energy सेकेंड डिफाइन होगी। अब जब सेकेंड डिफाइन होगी तो यहाँ पे आपको मिलेगा एन के पास प्लस टू चार्ज मिलेगा। अब प्लस टू के अंदर देखोगे आप तो यहाँ से आपका एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से रिलीज हो जाएगा, तो आपको कुछ ऐसा मिलेगा, बस सिंगल इलेक्ट्रॉन्स आपको इस तरीके से मिल जाएगा, ठीक। अब कंपेरिजन करना है कि बेटा यहाँ पे ऑक्सीजन का जो फर्स्ट केस था और नाइट्रोजन का जो फर्स्ट केस था उनके अंदर जो आपकी ionisation energy की जो वैल्यूज है उसको करना है अपन कंपेयर।
तो देखो बेटा फर्स्ट ionisation energy की जब बात करेंगे यहाँ पे तो ये देखो कैसा था बेटा, हाँ आपका कोई स्टेबल कन्फिगरेशन नहीं था ऑक्सीजन का, बेटा नाइट्रोजन कैसा है बेटा, स्टेबल है। तो स्टेबल है तो आपको पता चलना चाहिए कि फर्स्ट ionisation जो इंथैल्पी होगी, ionisation energy फर्स्ट इंथैल्पी होगी, वो बच्चों नाइट्रोजन की कैसी होगी, अधिक एज कंपेयर टू ऑक्सीजन। और जब हम बात करेंगे ionisation energy सेकंड को लेके, तो उस केस में आपका, आप देख सकते हो बेटा ऑक्सीजन कितना आ रहा है बेटा, हाफ फील्ड मतलब स्टेबिलिटी आ रही है, तो आपका फिर ऑक्सीजन का अधिक होगा किससे, नाइट्रोजन का, ठीक है। तो इस तरीके से भी क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। तो I hope कि आप इजीली क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाओगे। ये क्लियर है point? Okay okay, next question पे बेटा चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे जरा फोकस करते हैं और सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। बेटा यहाँ भी आपको कंपेयर करना है क्रोमियम एंड मैग्नीज को लेके, कि क्रोमियम और मैग्नीज को लेके ionization energy one and ionization energy second को लेके आपका आंसर क्या होगा, ठीक है। तो दे चलो चलते हैं और देखेंगे यहाँ पे कि बच्चों क्रोमियम का आपका एटॉमिक नंबर कितना होता है, तो वो आपको पता है सर 24 होगा, और मैंगनीज को लेके जब बात करते हैं तो कितना होगा आपका 25 होगा, ठीक है। ओके, 24 को लेके जब बात करेंगे बेटा क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन क्या होगा, तो बेटा आप यहाँ पे फिल करोगे तो कितना आएगा, one S two, two S two, two P six, three S two, next three P six, four S आएगा, वन और थ्री डी कितना हो जाएगा फाइव। मुझे मतलब है फोर एस वन और थ्री डी फिर, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप देखो फोर एस वन और थ्री डी में से देखो तो एनर्जी किसकी अधिक आएगी, है ना, और लास्ट इलेक्ट्रॉन्स किसके अंदर मूव करेगा वो समझना जरूरी है, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा यहाँ पे हम क्रोमियम को नीचे यहाँ पे हम लिखने वाले हैं, तो यहाँ पे आपको थ्री डी फाइव और फोर एस वन, ठीक है। दोनों की बच्चों एन प्लस एल की वैल्यू निकालोगे तो थ्री डी के अंदर कितना आएगा, टू थ्री प्लस टू मतलब फाइव आएगा, फोर, अब यहाँ पे एक बार देख लेते हैं जरा निकाल के कितना आने वाला है, ये आपका थ्री हो गया है। डी के लिए देखो एस के लिए जीरो, एल की वैल्यू, पी के लिए वन, डी के लिए टू, मतलब आपका कितना हो गया फाइव, ठीक है। फोर एस को लेके तो आपका यहाँ पे फोर आ जाएगा, फोर प्लस जीरो, तो बेटा इसकी एनर्जी तो अधिक आ रही है, है ना, थ्री डी की। अब यहाँ पे आपका जो एन इक्वल टू फोर बता रहा है कि बच्चों लास्ट ऑर्बिट के अंदर बच्चों आपका फोर एस डिफाइन होगा, ठीक है। अब यहाँ से इलेक्ट्रॉन कहाँ से बाहर जाएगा, तो इलेक्ट्रॉन बच्चों आपका बाहर जाएगा फोर एस से, ये बात समझ में आपको आ गई, ठीक है। अब फोर एस से जब इलेक्ट्रॉन बाहर जाएगा सिंगल इलेक्ट्रॉन्स, तो यहाँ पे डिफाइन होगी ionisation energy वन, तो यहाँ आपका क्या बनेगा थ्री डी फाइव होगा और फोर एस जीरो हो जाएगा, ठीक है। ये कन्फिग्रेशन हो गया।
अब देखो यहाँ से आपका जैसे थ्री डी फाइव बचा तो यहाँ पे आपका हो गया बच्चों कैसा, वन टू थ्री फोर और नाउ दिस इज फाइव। ये हो गया बच्चों आपका हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन, मतलब स्टेबिलिटी यहाँ पे डिफाइन होगी। अगर आप यहाँ पे अगर बात करो तो बेटा क्रोम पे चार्ज कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका प्लस वन चार्ज। अगर आप फिर से यहाँ पे निकालोगे इलेक्ट्रॉन तो ionisation energy सेकेंड डिफाइन होगी, तो फिर इसका कन्फ्यूजन क्या होगा, है ना, और ये आपका आयन आ जाएगा C R P plus two charge. और फिर हाफ फील्ड से इलेक्ट्रॉन निकालना काफ़ी आपका यहाँ पे डिफिकल्ट हो जाएगा, है ना, क्योंकि ये आपका ये कैसा है, ये तो आपका स्टेबल हो गया ना। अब इसी तरीके से मैं बात करूंगा एम एन को लेके, ठीक है। तो जब एम एन को लेके हम बात करते हैं तो देखते हैं ज़रा यहाँ पे क्या होगा। एम एन को लेके बात करेंगे तो कन्फ्यूजन के अंदर बच्चों क्या होगा, सिर्फ यहाँ पे थ्री डी फाइव हो जाएगा, फोर एस वन की जगह फोर एस टू हो जाएगा, ठीक है। थ्री डी सीरीज की बात कर रहे हैं, कन्फ्यूजन तो पहले डिस्कस आपको मैंने किया है। तो अब यहाँ से आपका जब वन इलेक्ट्रॉन बाहर निकाला जाएगा तो ionisation energy वन डिफाइन होगी। तो ये बच्चों कैसा है, ये आपका यहाँ पे फुली फील्ड है या four S two fully filled है। तो यहाँ से जब आप इलेक्ट्रॉन निकालोगे तो ठीक है, चार्ज तो आपका में प्लस वन चला जाएगा, बट यहाँ बच्चों आपको मिल जाएगा थ्री डी फाइव और फोर एस वन मिल जाएगा। ये कैसा था, ये तो बच्चों आपका स्टेबल कन्फ्यूजन था ना, फुली फिल्ड था, ठीक है, ओके। फिर अगर आप फिर से निकालोगे यहाँ से आप इलेक्ट्रॉन तो ionisation energy सेकेंड डिफाइन होगा, और जब भी आपका सेकेंड ionisation energy डिफाइन होगा तो इस केस में बच्चों आपका चार्ज कितना आ जाएगा, M N plus two charge आ जाएगा। और ये देखो जो three D five four S one है, है ना, तो यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है, बेटा आसानी से इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आपका रिलीज कर देगा। अब ये क्वेश्चन है कि यहाँ पे आपका कौन सा ionisation energy वैल्यू है, देखो कौन सा कम होगा, तो चेक करो आपका क्रोमियम के अंदर बच्चों कंफ्यूजन क्या था, फोर एस वन था और थ्री डी फाइव था, यहाँ पे आपका थ्री डी फाइव है, फोर एस टू है, तो इसका मतलब आपका जो एम एन है, है ना, राइट, आपका जो मैंगनीज है, तो उसके अंदर आपका जो ionisation energy वन होगा वो वैल्यू अधिक होगा एज कंपेयर टू क्रोमियम, ठीक है। और अगर क्रोमियम के आप पास पहुंचोगे तो क्रोमियम के पास देखो बच्चों यहाँ पे थ्री डी फाइव है, है ना, यहाँ पे three D five four S one है। तो अब इस केस में क्रोमियम की अगर मैं बात करूंगा तो क्रोमियम के अंदर ionisation energy सेकंड की वैल्यू अधिक होती है ionisation energy वन से। तो अगर ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। ये प्रीवियस ईयर के ही क्वेश्चंस हैं, है ना, तो इसमें कोई भी आपको डाउट नहीं होगा। क्लियर है point? Okay, thanks for watching. अब बच्चों इसको हम यहीं फिनिश करते हैं। तो ionisation energy आपका अप्रोक्सीमेटली फिनिश हो गया है। नेक्स्ट बच्चों लेक्चर आएगा तो उसके इलेक्ट्रॉन एफिनिटी हम डिस्कस करेंगे, और उसके बाद आपका जो लेक्चर आएगा तो वहाँ पे आपका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिस्कस होगा। तो आपका Periodic Table जो chapter है वो अच्छे से फिनिश हो जाएगा, और इसके बाहर से क्वेश्चंस आपको देखने को नहीं मिलेंगे किसी भी एग्जाम के अंदर, ठीक है, चाहे NEET हो, चाहे आपका जेईई मेंस हो, एडवांस हो, या फिर आपका स्टेट लेवल का इंजीनियरिंग एग्जामिनेशन हो। Thank you.